चावल के पापड़ तो आप बहुत तरह से बनाए होंगे। आज हम बनाएँगे आसान तरीके से झटपट से बनने वाला चावल के chips. हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का rcmasala kitchen में स्वागत है। तो चलिए चावल के chips बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने लिया है एक कटोरी। इस कटोरी से हम मेजरमेंट करेंगे। तो डेढ़ कटोरी हम एक कढ़ाई में इससे पानी ऐड करेंगे। तो हमने देखिए डेढ़ कटोरी पानी ऐड कर दिया है। अब इसमें हम एक चम्मच बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। हम नमक कम ही ऐड करेंगे क्योंकि chips सूखने के बाद नमक तेज़ हो जाएगा। अब इसको हम गैस पे रख देंगे और इसे गर्म होने देंगे। तो देखिए पानी बिल्कुल गर्म हो चुका है। तो जिस कटोरी से हमने पानी मेजरमेंट किया था उसी कटोरी से हम एक कटोरी चावल का आटा लेंगे और इसमें मिक्स करके पानी में और लगातार इसको चलाएँगे। बिल्कुल लम्स नहीं होना चाहिए। गैस के फ्लेम को हम लो कर देंगे। इसको लगातार चलाते हुए पकाना है। थोड़ी देर के बाद ये बिल्कुल डोसा हो जाएगा। तो बिल्कुल इसमें लम्स नहीं होना चाहिए। देखिए बिल्कुल चलाते हुए पकाएँगे तो इसमें से जो लम्स है ख़त्म हो जाएँगे। तो देखिए ये थोड़ी देर बाद बिल्कुल डोसा हो गया है। अब इसको एक मिनट हम और पका लेंगे। तो एक मिनट हमने और पका लिया है। ये आटा हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। अभी इसको ढक करके हम ठंडा होने देंगे और गैस पे से उतार लेंगे। तो ये हम ठंडा हो चुका है। अब एक थाली में इसको हम निकाल लेंगे और थोड़ा सा आयल लगा कर अच्छे से मैश कर लेंगे। मैश करने से ये बिल्कुल नरम और मुलायम हो जाएगा। देखिए ये डो तैयार हो चुका है। अब इसका हम दो भाग कर लेंगे और दो बड़ी सी लोई बनाएँगे। तो हमने देखिए लोई बना लिया है। अब इसको हम बेलेंगे और बेल करके एक बड़ी रोटी बनाएँगे। तो पहले हम सरफेस पे आयल लगा लेंगे। तो हमने आयल लगा लिया है। बेलन में भी आयल लगा लेंगे, जिससे क्या होगा कि बेलते समय ये चिपकेगा नहीं। अब डो को थोड़ा सा हम हाथ से प्रेस करके बड़ा कर लेंगे और इसको हम बेल लेंगे। तो देखिए एक साइड में थोड़ा सा लंबा बेल लेंगे। इसके बाद हम इसको फिर से पलट करके बेल लेंगे। तो ये हमें ना बहुत मोटा रखना है ना बहुत पतला रखना है। तो देखिए इस तरह से इतना पतला हमें रखना है। ये सूखने के बाद और पतला हो जाएगा। तब इस पर हम लाइन बनाएँगे। तो एक हम एक कांटे वाली चम्मच लेंगे और इस पर हम इस तरह से लाइन बना लेंगे। तो हम जितनी बड़ी रोटी है पूरी रोटी में इसी तरह से हम लाइन बना लेंगे। तो देखिए हमने इसी तरह से इसमें पूरा लाइन बना लिया है। अब इस पर हम डिज़ाइन काटेंगे। तो हमने काटने के लिए एक ढक्कन लिया है। आप किसी भी शेप में इसको काट सकते हैं। तो इस तरह से हम इस पर ढक्कन पर रखेंगे इसको रोटी पर और इस तरह से हल्का सा प्रेस कर देंगे तो ये बहुत आसानी से कट जाता है। तो देखिए कितना आराम से कट रहा है। तो इसी तरह से हम पूरे रोटी में chips काट लेंगे। तो देखिए हमने काट लिया है और जो एक्स्ट्रा चावल का ये आटा बचा हुआ है इसको हम निकाल लेंगे। इसको हम बेल करके दोबारा इससे हम जो है चावल के chips बना लेंगे। तो देखिए हमने सबको निकाल लिया है।
तो ये देखिए हमारा चावल के आटे का chips बन करके तैयार हो चुका है और कितना अच्छा बना हुआ है। तब इसे हम रख लेंगे एक थाली में और इसी तरह से हम सारे चावल के आटे से chips तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसी तरह से हमने सारे chips को तैयार कर लिया है। तो अब इसको हम सुखाएँगे। तो धूप में सूखने में इसमें एक दिन का समय लगता है और पंखे के नीचे सूखने में दो दिन का समय लगता है। तो हमने धूप में सुखाया है। देखिए एक दिन में ये हमारा सूख करके चावल का chips तैयार हो चुका है और कितना बिल्कुल वाइट बना हुआ है। तो आइए अब इसको हम आपको तल करके दिखाते हैं। तो हमने आयल गरम कर दिया है, आयल गरम हो चुका है। अब गैस के फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। अब मीडियम फ्लेम पर इसको हम तलेंगे। तो देखिए ये हमारा chips कितना एकदम बिल्कुल फुला फुला और कितना जो है वाइट बन करके तैयार हुआ है। तो इसे हमने तल लिया है। अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो हमने इसे प्लेट में निकाल लिया है। हम आपको और chips तल करके दिखा रहे हैं। तो देखिए हमने इसे भी तल लिया है। तो इसी तरह से देखिए हमने पूरा एक प्लेट chips तल लिया है। तो देखिए ये हमारा चावल के आटे से कितना सफ़ेद और कुरकुरा chips बन करके तैयार हो चुका है। तो आपको दिखाते हैं कि देखिए ये कितना कुरकुरा बना हुआ है। देखिए ये हमारा chips कितना कुरकुरा बना है। तो दोस्तों ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा।